यहां पर मैंने अंजीर लिये है इस तरीके से इसे मैंने कईची से काट कर छोटे छोटे पीसिस में कट कर लिये हैं यह 18 ग्रैम है इसे हूँ लिख्सी जार में डालेंगे इसे मिक्सी के अंदर हो 100 ग्राम खिश मिस्ट डालेंगे और ग्राइंड कर लेगे यास पर मैंने पैन रग दिया है इसके अंदर डालेंगे यह पाजू बदाम और अपरोड उनको हम भून लेंगे यास की फ्लेम को मेडियम को लो रखेंगे इसे हमने इंचाब लिए तक आप यह प्लेट में उनकाल लेते है इसके अंदर डालेंगे दो बड़े चमच सपेद पील और एक बड़ा चमच फस्पस घूम लेगे चटकने लगे हैं तो आप इसे हम निकाल देंगे आसकर पैन रग दिया है इसमें डालेंगे एक बड़ा चमच देसी घी घी अच्छ गरम होने के बाद आले जाए पिसा हुआ अंजीर और फिश्मिश भी आसे गहीं के आंदर मिक्स करके भूने देगे दो 3-3 मिनिट तक पका लिया है धिम्याच पर श्टीक में लिए धिम्याच पर पका लिया है द्यायच के अंदर डालेंगे ये लाइची पाउडर भी कर देंगे ऑर इसके अंदर ये गुने हुय ड्राइव ये पिश्च ऑट बो मिक्स कर देंगे बहुत ही अच्छी फुश हुआ रही है ग्यास की फ्रेम पॉप कर देंगे और इसके अंदर एक चमचाम शहट दालेंगे याने के हानी प्यान गरम है तो इसके अंदर यह अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा हनी की वज़े से स्वाद भी बड़ेगा और बाइंडिंग अच् कर लेंगे 10 मिनिट हो चुके हैं या चिद्र से थंड़ा हो चुका है तो आभी हम इसके लड़ू बनाएंगे आपको जितने बड़े च्छोटे चाहिए वैसे आप लड़ू बना सकते हो इस तरीके से और एक बना कर दिखाती हूँ इस तरीके से हम सारे लड़ू बना कर लेते हैं इतने मिश्णन से 12-13 लड़ू बनकर तयार हो जाते हैं इसे आप किसी एर्टैट कंटेनर में भर कर चार से पाच हपते तक आराम से खा सकते हो इस तरीके से हमारे अंजिर के लड़ू बनकर तयार है इसे आप ज़रूर ट्र चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद